If R is the radius of the earth and g is the acceleration due to gravity on the earth surface, then the density of the earth will be. तो acceleration due to gravity जो है उसका एक फॉर्मूला जो है वो थोड़ा याद होना चाहिए, g m by R square ये होता है। अब हमें डेंसिटी पूछा है तो बस डेंसिटी का अगर हम वैल्यू लिखते जाएँगे इस तरह से मास अपॉन वॉल्यूम, तो अर्थ का मास जो कैपिटल एम होता है वही हम डिनोट करेंगे यहाँ पे। वॉल्यूम की जगह पे हम लिखेंगे स्फीयर अज्यूम करके four by three pi R cube. इसी को हम स्मॉल जी में रिप्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। तो सारे ऑप्शन में डेंसिटी जो है वो दिया है लेकिन स्मॉल जी के टर्म्स में दिया है, तो इसमें हम स्मॉल जी कुछ तो करके लाएँगे। स्मॉल जी के लिए हमें g m by R square यहाँ पे बनाना होगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, कुछ एडजस्ट करेंगे, जैसे फोर बाई थ्री सबसे पहले ये थ्री बाई फोर हो जाएगा यहाँ पे। अब ऊपर जी तो नहीं दिख रहा है, जी होना चाहिए, तो हम जी से मल्टीप्लाई भी करेंगे और बाद में डिवाइड भी कर देंगे। नीचे यहाँ पे पाई तो है, ओके ठीक है, ये पाई थोड़ा सेपरेट है, आर क्यूब है, हमें आर स्क्वायर बस चाहिए तो आर स्क्वायर लिख देंगे हम और इंटू आर लिख देंगे, तो ये आर क्यूब ही है। जो बचा है अब ये पाई बच गया है नीचे, जी हमने मल्टीप्लाई किया था तो डिवाइड भी कर देंगे। तो हमने इसी को थोड़ा एडजस्ट किया है, जी हमें चाहिए था तो हमने ऊपर लिख दिया और बाद में डिवाइड भी कर दिया है। यहाँ पे आर स्क्वायर चाहिए था तो आर क्यूब को थोड़ा इस तरह से लिख दिया है, R square into R R, pi वैसा का वैसा है। अब हम इतने पार्ट को स्मॉल जी लिख सकते हैं, तो ये क्या हो जाएगा, three small g divided by जो बच गया है यहाँ पे four pi R capital G. इस तरह से अगर देखेंगे तो ऑप्शन वन से होगा, इसलिए इस क्वेश्चन आंसर हो जाएगा ऑप्शन।